हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आज इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे सही तरीके से पानी कैसे पिएँ ताकि दोस्तों आपकी फुल बॉडी मेंटेन रहे, ताकि घातक से घातक जैसे बीमारी हो जाती है पानी से, जो आप लोगों को सही तरीके से पानी पीने का पता नहीं रहता है। जैसे दोस्तों किडनी ख़राब होना या गुर्दा ख़राब होना, या दोस्तों आपको कब्ज बनना या बार बार बाथरूम जाना, या दोस्तों आपको एक्स्ट्रा फैट बढ़ना या लंबाई नहीं बढ़ना, हड्डी कमज़ोर होना, ये चीज़ें दोस्तों आपको सही तरीके से पानी पीने का तरीका नहीं पता रहता है, इसकी वजह से हो जाती हैं। तो दोस्तों आज आप लोगों को ऐसे तरीके बताएंगे पानी पीने के, जिसकी वजह से दोस्तों आपको ये दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। नंबर वन मिस्टेक जो दोस्तों अक्सर लोग करते हैं, खाना खाने के टाइम पर ही पानी पीते हैं। इसलिए दोस्तों आप लोगों से कमेंट करूंगा कि आप पंद्रह मिनट पहले ही पानी पी लिया करें और दोस्तों खाना खाने के बाद कम से कम तीस मिनट के बाद पिएं। नंबर टू मिस्टेक जो है दोस्तों, आप लोगों को खड़े होकर पानी नहीं पीना है और एक बार में ही पानी नहीं पीना है, थोड़ा थोड़ा सा पानी करके और दोस्तों आराम से बैठ के घूट घूट बनाकर पीना चाहिए। कम से कम एक गिलास एक बार में पीना चाहिए और दोस्तों फिर पाँच से दस मिनट के बाद पानी पीना चाहिए। नंबर थ्री मिस्टेक जो दोस्तों अक्सर लोग करते हैं, दिन में केवल आधा से एक लीटर ही पानी पीते हैं। तो दोस्तों हम आप लोगों से कहना चाहेंगे कि कम से कम दो से तीन लीटर पिएं। गर्मियों में दोस्तों तीन लीटर, साढ़े तीन लीटर और ठंडियों में दो से ढाई लीटर कम से कम पिएं, ताकि दोस्तों आपका शरीर अच्छे से मेंटेन हो और गंदगी आपके शरीर से बाहर निकाले, तभी आपका शरीर अच्छा रहेगा। जिसके मुंह पे पिंपल्स या दाना रहते हैं और ज़्यादा दोस्तों दांत और खुजली हो जाती है, ये सब चीज़ें दोस्तों पानी कम होने के कारण आपके शरीर में होता है। इसलिए दोस्तों आप अच्छे से पानी पिएं। नंबर फोर मिस्टेक दोस्तों, आप लोगों को अक्सर करके ठंडा ज़्यादा पानी नहीं पीना है, हल्का गुनगुना कर कर पीना है, ताकि दोस्तों आपके शरीर में जब पानी जाता है तो दोस्तों तुरंत काम करने करना स्टार्ट हो जाता है उसका। और जब आप दोस्तों ठंडा पानी पीते हो तो दोस्तों आपके शरीर में जाता है पहले और उसको फ़िल्टर होता है पानी, जब गर्म हो जाता है तब आपके शरीर के योग्य बनता है पानी। इसलिए दोस्तों आप हल्का गुनगुना पानी पिएं। और दोस्तों अगर आपको कब्ज बनती है तो दोस्तों आप सुबह उठे और एक गिलास से डेढ़ गिलास आप गर्म पानी कर लें गुनगुना और उसको पी के कम से कम पंद्रह मिनट के बाद लैटरिन जाएं तो आपकी पूरा पेट सफा रहेगा अच्छे से। और दोस्त मिस्टेक जो दोस्तों आप लोग जैसे रात्रि में सोने के पहले ज़्यादा पानी ना पिएं, ताकि दोस्तों आपका शरीर एकदम सुन्न हो जाता है और आप सोते हो। इसलिए दोस्तों आपका जो किडनी रहता है ज़्यादा पानी फिल्टर नहीं कर पाता है और पचा नहीं पाता है। इसके लिए आपकी किडनी में पानी जमा रहता है और आपकी किडनी ख़राब होने का संभावना रहती है। इसके लिए दोस्तों आप खाना खाने के बाद पानी पिए थोड़ा बहुत रात्रि में। और रात्रि में दोस्तों रात में जब आपकी नींद खुलती है, बाथरूम करने जाते हो, उसके बाद हचक के पानी पी लेते हो। इसलिए दोस्तों आप ऐसा मत करें ताकि आप किडनी ख़राब हो सकती है, इसलिए और आपकी नींद भी जल्दी नहीं पड़ेगी। ताकि पानी पीने से दोस्तों आपके शरीर में एलर्जी उत्पन्न होती है। जब दोस्तों आप रात में सोने के बाद उठते हो सोकर एक बार, तो दोस्तों आपको नींद जल्दी पड़ती नहीं और उसके बाद अगर पानी पी लेते हो तो दोस्तों और आपको टाइम देना पड़ता है इसके लिए। सो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर कर देना और अपने चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ जो दोस्तों हेल्थ और हाइट के रिलेटेड होगी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।